एवरीवन jee main 25 में 75 परसेंटाइल होगा या नहीं होगा, हमें कितने सब्जेक्ट के मार्क्स काउंट करने हैं ताकि आपका 75 परसेंट criteria सबमिट हो पाए। बहुत सारे लोग का ये मेजर डाउट है, काफ़ी सारे लोग का ये डाउट है, लगभग बहुत सारे लोग का डाउट है। मेजर डाउट जो मैंने वीडियो पहले अपलोड किया था उस पर बहुत सारे लोगों का यही मेजर कमेंट था कि भैया हमें 75 परसेंट कैसे काउंट करने हैं, केवल केवल फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स काउंट करने हैं 75 परसेंट या फिर ओवरऑल काउंट करने या फिर केवल पाँच सब्जेक्ट काउंट करने हैं। तो सारे डाउट्स इस वीडियो में कवर करूंगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। क्या 2025 में आपका 75 परसेंट होगा नहीं होगा, इस पर भी बात करेंगे। ओके, और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आने वाले टाइम में सारे अपडेट्स आपके साथ सबसे पहले शेयर करता हूं, तो सब्सक्राइब जरूर करके रखिए। और जो लोग भी अभी तक ग्रुप नहीं ज्वाइन किए हैं, फ्री mentorship मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, सारे लोग के डाउट्स मैं कवर कर रहा हूँ, जो भी डाउट्स होते हैं सब लोग के डाउट्स वहाँ पे वन बाई वन मैं कवर कर रहा हूँ, तो जरूर ज्वाइन करके रखिए। आप मेरे को डायरेक्टली मैसेज करके अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं कभी भी, और आपको काउंसलिंग तक आपको हेल्प करेगा ये ग्रुप, तो जरूर ज्वाइन करके रखिए। ओके, सो अब बात करते हैं आपके कि सेवेंटी फाइव परसेंटेज में आपको कौन सा सब्जेक्ट काउंट करना है। ध्यान से सुनिए, बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं, इसलिए डाउट ऐसा पूछ रहे हैं क्योंकि उनके कोचिंग के टीचर्स या फिर उनके स्कूल के टीचर, उनके स्कूल के प्रिंसिपल ऐसा कुछ बता रहे हैं जो यूट्यूब पे नहीं दिख रहा है, या फिर यूट्यूब पे भी जो लोग बता रहे हैं ऐसा कुछ जो मैंने बताया था उसके जस्ट अपोजिट जा रहा है। ठीक है, अच्छे से बताता हूँ आपको क्या करना है। देखिए, जे एडवांस की वेबसाइट पे क्लियरली मेंशन है ब्राउजर में, और जोसा के वेबसाइट पे भी क्लियरली मेंशन है। वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ और वही चीज़ हर साल यूज होता है और हर साल मैं काउंसलिंग कर रहा हूँ लोगों का, हजारों स्टूडेंट का काउंसलिंग कर चुका हूँ। तो ये बात मेरे को अच्छे से, मैं एक राइट पर्सन हूँ आपको मेरे ऊपर ट्रस्ट करने के लिए। ओके, तो पहला सब्जेक्ट क्या होना चाहिए, पीसीएम, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, ये तीनों कंपलसरी है। ठीक है, ये तीन होना चाहिए। कोई एक लैंग्वेज, अगर आपके पास दो लैंग्वेज है या तीन लैंग्वेज है, मतलब लैंग्वेज मतलब चाहे वो हिंदी, इंग्लिश या फिर मराठी या फिर तेलुगु, कोई भी आपका लैंग्वेज हो सकता है। तो अगर आपका दो लैंग्वेज है या फिर उससे ज़्यादा है तो उसमें से जो हाईएस्ट मार्क्स होगा, मैं मान लेता हूँ कि अगर आपके पास हिंदी है या फिर इंग्लिश है तो आपने इंग्लिश उसमें चूज कर लिया, हाईएस्ट मार्क्स होगा। तो उसके बाद पांचवा सब्जेक्ट कोई और भी हो सकता है, मीन्स कोई दूसरा लैंग्वेज भी हो सकता है, या फिर कोई और सब्जेक्ट जैसे फिजिकल एजुकेशन या फिर मॉरल एजुकेशन या फिर आ, आप कह सकते हो कंप्यूटर साइंस या फिर आ, कोई भी कोई और भी सब्जेक्ट हो सकता है। बहुत सारे लोग बहुत सारे लोग साइकोलॉजी भी लेते हैं, तो वो भी सब्जेक्ट आप काउंट कर सकते हैं as a fifth subject. Okay, तो I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया। ये पांचों को ऐड करना है और उसके बाद आपको परसेंटेज काउंट करना है। I hope clear हो गया होगा कौन कौन से सब्जेक्ट काउंट कर रहे हैं। ओके, और दूसरा चीज का आपको 75 परसेंट होगा कि नहीं होगा 2025 में, तो देखो मैं आपको क्लियरली मैंने पहले ही बताया है कि बहुत हाई चांस है कि आपका 75 परसेंट criteria नहीं हटेगा, और हटने के ऐसे कोई चांसेस भी नहीं दिखते और ना ही ऐसे कोई रीजंस है जो गवर्नमेंट आपको 75 परसेंट criteria हटा दे। और वो अलग बात है जो कि एक परसेंट में लाई करता है कि अगर गवर्नमेंट जो है आपका जो criteria रिवाइज करे तो मे बी उसमें 75 परसेंट घटा दे या फिर हटा दे, तो उस पर आपको नहीं बिलीव करना है। जो पास्ट ईयर जो ट्रेंड चल रहा है उसी पे बिलीव करना है, और जो कि लास्ट दो साल से आपका 75 परसेंट है तो मान के चलिए कि 75 परसेंट रहने वाला है। इसीलिए मैं हर वीडियो में बोल रहा हूँ कि 75 परसेंट criteria आप कंसिडर करके आप अगर आपके 75 परसेंट परसेंट नहीं फुलफिल हो रहे हैं तो आप इंप्रूवमेंट एग्जाम दे दो, उससे काम हो जाएगा। I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और तीसरा चीज़ जो कि मेजर लोगों को डाउट है ये कि हम इंप्रूवमेंट एग्जाम दे देंगे तो क्या हमारा मार्कशीट वैलिड होगा, और हम जो अपलोड करेंगे मार्कशीट क्या वैलिड होगा? तो बिल्कुल वैलिड होगा। आपको क्या करना है, आप जो बोर्ड से दिए थे, जैसे मान लीजिए सीबीएसई बोर्ड से दिए होगे तो सीबीएसई बोर्ड से इंप्रूवमेंट दोगे, ये चीज़ आपको होना चाहिए, मतलब सेम बोर्ड से इशू किया होना चाहिए आपका जो दोनों मार्कशीट है, तो वैलिड हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। सब कुछ जे एडवांस के वेबसाइट पे मेंशन है, मैं अपने तरफ से कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ और सारा कुछ ऑफिशियली ही है, तो आप जाकर दोबारा क्रॉस वेरीफाई भी कर सकते हो। ओके, आई होप आप सारा डाउट क्लियर हो गया और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ओके।